आस्ट्रेलिया के और राउंड मिशेल माश कूल हे की चोट के कारण पाकिस्तान के खिलाफ वंडे इंटरनेशनल सीरीज से बाहर हो गए हैं और उनका दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से इंडियन प्रीमियर लीग के मौजुदा सीजन में खेलना भी संदिग्ध नजर आ रहा है दिल्ली कैपिटल्स ने माश को IPL मेगा ओप्षन में 6.5 करोर रुप्य में खरीदा था उन्हें पाकिस्तान के खिलाफ लिमिटेड ओवरों की सीरीज खत्म होने के बाद 6 अप्रेल को दिल्ली की टीम से जुड़ना था लेकिन अब उनकी उपलबधता चोट की स्थिती पर निर्भर करेगी औस्ट्रेलिया के वंडे कप्तान आरोन फिंच ने सोमवार को कहा कि मार्श रविवार को फील्डिंग प्रैक्टिस के दौरान चोटिल हो गए थे उनका स्कैन कराया गया है जिसे जांच के लिए भेजा गया है फिंच ने कहा उसके कूल हिमें चोट लगी है हमें लगता है कि वह प्रैक्टिस के दौरान चोटिल हुआ हमें इंतजार करना होगा और देखना होगा कि उसकी स्थिती कैसी है लेकिन कल जिस तरह से उसकी स्थिती थी मुझे नहीं लगता कि वह इस सीरीज में खेल पाएगा और पाकिस्तान के बीच तीन वंडे मैचों की सीरीज मंगलवार को शुरू होगी इसके बाद 5 अप्रैल को एकलौता टी बीस इंटरनेशनल मैच खेला जाएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, शेर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करे धन्यवाद